हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Raj kumar और आज मैं आपको percentage पार्ट थ्री करवाने जा रहा हूँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको percentage पार्ट वन और पार्ट टू करवा रखा है। जिस भी स्टूडेंट ने ये वीडियो नहीं देखी है वो पहले पार्ट वन और पार्ट टू जरूर देखे। आज हम बात करने हैं, कर रहे हैं percentage पार्ट थ्री की, यानी कि ये हमारा आज थर्ड वीडियो है। फाइंड द मिसिंग नंबर, हमें मिसिंग नंबर फाइंड करना है। ये हमें क्वेश्चन मार्क दे रखा है दोस्तों, यहाँ पे मैंने तीन क्वेश्चंस लिख रखे हैं। इन तीनों क्वेश्चंस को आज हम सॉल्व करेंगे कि percentage के ये तीनों क्वेश्चन किस प्रकार सॉल्व होते हैं। एग्जाम में कई बार इस प्रकार के क्वेश्चंस आ जाते हैं, इसलिए हम लोग आज इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने जा रहे हैं। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है, ये मैंने साइन ऑफ इंटेरोगेशन दे रखा है, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर वैल्यू रखनी है हमको, क्या वैल्यू यहाँ पर आएगी, ठीक है। ये बोल रहा है कि फाइंड द मिसिंग नंबर, जो मिसिंग नंबर है यानी कि ये मिस नंबर है, इसको हमने फिल करना है। तो व्हाट लिखा हुआ है, यानी कि क्वेश्चन मार्क दे रखा है कि यहाँ पर क्या आएगा, और percentage दे रखा है ऑफ 25 इक्वल टू 2.125। वो कहता है कि अगर हम यहाँ पर कोई वैल्यू दे रखी होगी, वो वैल्यू को फाइंड करेंगे और उसका हम 25% निकालेंगे, ठीक है, मतलब इस नंबर का 25 निक-, निकालेंगे, ठीक है। तो हाँ, रिजल्ट आएगा 2.125। इसी क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे किस प्रकार किया जाता है कि सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हमें कुछ नहीं दे रखा, वहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एक्स, एक्स percentage, percentage आ गया ऑफ 25 इक्वल टू 2.125। एक्स percentage है, percentage को हटाने के लिए डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा, एक्स अपान 100। ऑफ का मत-, मतलब होता है मल्टीप्लाई, यहाँ पे क्या आ गया 25 इक्वल टू 2.125, ये हमारा सेम उतार लिया। अब क्या करेंगे, अब इसको हम कैंसिल आउट करेंगे। देखो 25 वन जा 25, 25 फोर जा 100, यानी कि इक्वेशन हमारी आ गई x upon four equal to two point one two five. अब इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ होगी, तो x equal to two point one two five multiply four. अब इ-, एक्स इक्वल टू, अब यहाँ पे पॉइंट है, इसकी मल्टीप्लाई जब हम इसके साथ करेंगे तो कैसे करेंगे, ये देखिए हम मानेंगे यहाँ पे पॉइंट है भी नहीं, ठीक है, यानी कि हमने क्या करना है, पॉइंट रिमूव करना है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बता रखा था कि पॉइंट को रिमूव करने का क्या मेथड है, ठीक है। लेकिन एक और मेथड है दोस्तों जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि सबसे पहले हमें क्या करना है, पॉइंट को भूल जाना है। जब हम पॉइंट को भूल जाएंगे तो हमारे पास नंबर क्या आ जाएगा, यहाँ पे लिखते हैं साइड में 2125, यहाँ पे पॉइंट हम भूल चुके हैं। अब मल्टीप्लाई किसके साथ करेंगे, 4 के साथ। यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, 4 5 जा कितना है 20, 0, यहाँ पे 2 कैरी हो जाएगा, 4 2 जा 8 और 2 10, 10 का 0 आएगा, ठीक है, और 1 कैरी हो जाएगा, 4 1 जा 4 और 1 5 और 4 2 जा 8, यहाँ पे क्या आ रहा है 8500, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे देखना है कि पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं। देखिए 1 2 3, 3 डिजिट है ना, तो सेम यहाँ से क्या करना है, 3 डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा देना, 1 2 3, 3 डिजिट छोड़ के यहाँ पे हमने पॉइंट लगा लिया, यानी कि हमारा आंसर क्या आया 8.5, ठीक है, 8.500 भी लिख सकते हो आप। तो ये हमारा आंसर आ गया दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है Nine percent of what equal to six point three, यानी कि नौ परसेंट का यहाँ पर क्या वैल्यू आए रखेंगे कि हमारा आंसर सिक्स पॉइंट थ्री आएगा। देखिए नाइन percentage है तो नाइन परसेंट ऑफ हमने लिखा व्हाट, ठीक है, और इक्वल टू सिक्स पॉइंट थ्री ये क्वेश्चन ने दे रखा है। क्या करेंगे, percentage को हटाने के लिए सबसे पहले नाइन के डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, हंड्रेड, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, यहाँ पे इसकी जगह पे क्या लिखेंगे हम, एक्स लिखेंगे, क्योंकि हम हम पे कुछ दे नहीं रखा नंबर, तो हमने नंबर क्या मान लिया, नंबर एक्स है, इक्वल टू सिक्स पॉइंट थ्री। अब क्या करेंगे, नाइन की मल्टीप्लाई एक्स के साथ होगी तो नाइन एक्स आ जाएगा upon hundred equal to six point three. इस हंड्रेड की मल्टीप्लाई इसके साथ होगी, यानी कि nine x equal to six point three multiply hundred. अब ये नाइन है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा तो x equal to six point three into hundred upon nine. अब इसको कैंसिल आउट कैसे करना है दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को हटा देंगे, मानेंगे कि ये पॉइंट है ही नहीं, तो क्या आ जाएगा, एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या आ जाएगी, sixty three into hundred upon nine. अब क्या करेंगे, इनकी मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स थ्री जीरो जीरो, ये वैल्यू आई, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, नौ के साथ डिवाइड करेंगे, ठीक है। और एक चीज़ और बताई थी मैंने आपको कि देखना है कि पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, एक डिजिट था तो एक डिजिट छोड़ के हमको क्या लगाना है, यहाँ पे पॉइंट लगा देना है। मैंने आपको कहा था जैसे यहाँ पे पॉइंट था, ठीक है, सिक्स पॉइंट थ्री था, मल्टीप्लाई हंड्रेड के साथ कर रहे हैं, हमने पॉइंट को हटा दिया तो क्या आ गया, सिक्सटी थ्री इंटू हंड्रेड। अब जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आया सिक्स, सिक्सटी थ्री हंड्रेड। तो देखना है कि पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो यहाँ से एक डिजिट छोड़ के हमें ये पॉइंट लगा दिया। अब क्या बच गया हमारे पास, six three zero upon nine. अब इसको कैंसिल आउट करोगे तो नाइन, नाइन सेवन, नाइन के साथ ये नाइन कट गया और नाइन सेवन जा कितना होता है सिक्सटी थ्री, और ये जीरो यहाँ आ गया, यानी कि हमारा आंसर आ रहा है एक्स की वैल्यू कितनी है सेवेंटी, ये हमारा राइट आंसर है। दोस्तों इसी प्रकार थर्ड क्वेश्चन जो है आपने मेरे को कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। Zero point twenty five percent of x, यहाँ पे एक्स भरोगे equal to zero point four zero four है। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले percentage को हटाने के लिए यहाँ पे हंड्रेड लिखना पड़ेगा डिनोमिनेटर में, ठीक है। और हंड्रेड यहाँ पे क्या है देखो पॉइंट ट्वेंटी फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव है, इस पॉइंट के भी आपको मल्टीप्लाई हंड्रेड के साथ करना पड़ेगा। चलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको करके दिखा देता हूँ, एक बार इक्वेशन बना के देता हूँ, नेक्स्ट आगे जो है कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर सॉल्व करके दोगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, zero point twenty five percent of यहाँ पे साइन ऑफ इंटेरोगेशन है, इक्वल टू आंसर दे रखा है जीरो पॉइंट जीरो फोर। यहाँ पे वैल्यू हमें रखनी है, क्या वैल्यू होगी, यह आंसर ये आएगा। देखिए जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो देखिए पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, दो डिजिट हैं। मैंने क्या कहा था, इन पॉइंट को हटाने के लिए अगर हम इस पॉइंट को हटाना है तो क्या डिनोमिनेटर में किसके साथ डिवाइड होगा, जितने पॉइंट के बाद इसके डिजिट आ रहे हैं उतने ही वन के बाद जीरो लगा देना है, यानी कि ये ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हंड्रेड आ जाएगा। और एक पर हंड्रेड ये भी है percentage को हटाने वाला, तो इसका भी जब हम मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड के साथ, यानी कि percentage को हटाएंगे वन वन हंड्रेड, ठीक है, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई आ गया, यहाँ पे हम x की वैल्यू रखेंगे equal to zero point zero four. अब आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हो, देखिए ये बन गया हमारा ट्वेंटी फाइव अपान टेन थाउजेंड, ठीक है, multiply x equal to zero point zero four. अब क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव एक्स आ गया, twenty five x upon one zero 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 zero, ठीक है, equal to zero point zero four. आप कैंसिल आउट कर सकते हो इसको, लेकिन हम क्या करेंगे, कैंसिल आउट बाद में करेंगे, सबसे पहले इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे। देखिए twenty five x equal to zero point zero four multiply ये आ गया टेन थाउजेंड। ओके, अब कैसे करेंगे, एक्स की वैल्यू यहाँ आ जाएगी, ये आ जाएगा zero point zero four multiply one zero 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 upon twenty five, ये ट्वेंटी फाइव इधर आ गए, डिवाइड हो गए, ठीक है। अब कैंसिल आउट करना है। आप लोग मेरे को कोई कमेंट बॉक्स में जरूर बताओगे कि इसको जब हम सॉल्व करेंगे ट्वेंटी फाइव के साथ डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आएगा, जरूर बताएं दोस्तों। अगर आपको समझ नहीं आएगी तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा, ठीक है। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए दोस्त जो भी हैं वो जुड़ें, ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें, और अगर उनको कोई भी क्वेश्चन का डाउट पड़ता है तो वो मुझे सेंड कर सकता है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six double zero six zero nine zero five six seven, इस नंबर पर मुझे अपना क्वेश्चन सेंड कर सकता है, मैं उसको वीडियो सोल्यूशन दे दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।